काल की गरजना से जगत के निर्माता ब्रह्मा जी का भी आशन डोलने लग जाता है। संत कबीर दाज जी ने अपने दोहे में बताया है यह दोहा इस परकार से है कबीर सुता क्या करे सुता होई अकाज ब्रह्मा का आसन खिशा सुनत काल को गाज इस दोहे का सब्दार्थ है कबीर सुता क्या करे मतलब संत कबीर दाज जी कहते हैं अज्ञान की निंद्रा में सोक क्या कर रहे हो , सुत्ता होई अकाज मतलब सोने से तुम्हारी भाणीही होगी , ब्ह्मा का आशन किशा मतलब जđत के निर्माता ब्हमा जी का आशन भी हिसकने लगा सुनत काल को गार मतलब काल की गरजना को सुनकर इस इस दोहे का भावार्त है संत कबीरदास जी कहते हैं माया के ब्रह्म के कारण जिवात्मा अज्यांता की निंद्रा में पड़ी रहती है संत कबीरदास जी कहते हैं इससे हानी ही होने वाली है काल की गर्जना सुनकर तो जगत के निर्माता और नियामक साकसात ब्रह्मा जी भी विचलित हो जाते हैं तो तुम क्या कर सकते हो भाव है कि काल सर के उपर मंडरा रहा है जो कभी भी जिवात्मा को अपना सिकार बना लेता है इसलिए हरी के नाम का सुमिरन करना ही लाबकारी है इसी पर संत कबीरदास जी ने कहा है कबीर सुता क्या करे सुता होई अकाज ब्रह्मा का आसन खिस्या सुनत काल को गाज झाल झाल